नमस्कार मित्रों, PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत करता हूँ। एक अलग तरह का प्रश्न बहुत सारे लोगों के द्वारा हमसे पूछा जा रहा है, कमेंट किया जा रहा है और बहुत सारे लोगों की क्वेरी है, ठीक है। यह प्रश्न यह है कि अगर आप सपोज that अलग विषय से अगर आप PG करते हैं, अलग विषय से PG करते हैं, वो भी मैं एमए की बात करूँगा, विशेष रूप से एमए की बात कर रहा हूँ, master of master of arts की बात कर रहा हूँ। अगर आप जैसे मान लीजिए बी बी ए बी ए अलग विषय से कर रहे हैं और वो सब्जेक्ट, वह सब्जेक्ट आपका एमए में नहीं है, ठीक है। जैसे सपोज that मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे आप हिंदी हिस्ट्री या ज्योग्राफी, हिंदी हिस्ट्री ज्योग्राफी से आपने ग्रेजुएशन किया, वो भी बीए किया है, ठीक है। अब उसके बाद आप एमए करते हैं अलग subject से, तो अलग subject से आप एमए नहीं कर पाएँगे जब तक आप ग्रेजुएशन के उस उस subject से आप बीए नहीं करते हैं, उस subject से एमए नहीं करते हैं। मतलब ग्रेजुएशन में कोई एक subject जो आपने लिया है उस एक subject से आपको PG करना होगा। उसके बाद PG करने के बाद, मतलब एमए करने के बाद आप कोई भी subject से, किसी भी subject से, आर्ट बैकग्राउंड के यानी मानविकी के किसी भी subject से आप एमए कर सकते हैं। मतलब ग्रेजुएशन में अगर आपका हिंदी नहीं है, हिंदी नहीं है या हिस्ट्री नहीं है, ज्योग्राफी नहीं है, ठीक है, ग्रेजुएशन में, तो आप कोई एक subject जो ग्रेजुएशन में रहा हो उस subject से आप एमए करिए। उसके बाद आप कोई भी मानविकी के subject से एमए कर सकते हैं। हाँ, अगर उस मानविकी के subject से, जैसे मान लीजिए हिस्ट्री अगर आपका बीए में नहीं रहा है और आपने हिस्ट्री से एमए किया है, चाहे आप बीएससी के हों और चाहे बीए के हों, अगर आपका हिस्ट्री नहीं रहा है बीए में और आप एमए आपका हिस्ट्री से कर रहे हैं, तो पहले एक subject से आप बीए कर ली, एमए कर लीजिए जो subject आपका बीए में है। उसके बाद आप हिस्ट्री से या ज्योग्राफी से या किसी भी subject से आप एमए कर सकते हैं। हाँ, यह बात है कि क्या मान लीजिए हिस्ट्री से अगर आपने एमए कर लिया है, PG कर लिया है, तो क्या आप लैक्चरर बन सकते हैं, क्या आप प्रोफेसर बन सकते हैं? तो मैं कहूँगा बिल्कुल आप बन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपका हिस्ट्री या जैसे हिस्ट्री या ज्योग्राफी अगर आपका ग्रेजुएशन में नहीं रहा है, लेकिन अगर आपने एमए हिस्ट्री या ज्योग्राफी से कर लिया है, मतलब एक subject पूरा करने के बाद ग्रेजुएशन के एक subject पूरा, ग्रेजुएशन का एक subject, ग्रेजुएशन के एक subject से पी, PG करना होगा, फिर डबल PG करने के लिए आप कोई भी subject से, एक subject से आप एमए कर सकते हैं। उसके बाद UGC NET आप उस subject से निकाल लेंगे तो आप बिल्कुल assistant professor के लिए एलिजिबल हैं, कोई दिक्कत नहीं है। असिस्टेंट, assistant professor के लिए भी एलिजिबल हैं और PGT के लिए भी एलिजिबल हैं, ठीक है। और यह जो प्रक्रिया है यह बीएससी वालों के लिए भी है, बीए वालों के लिए भी है। अगर आप बीएससी हैं तो आप एमए कर सकते हैं, किसी भी subject से आप एमए कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है आपके लिए, ठीक है। और बीए भी है, किसी भी subject से बीए है ठीक है, तो एक सब्जेक्ट जो आपका BA में रहा है उस सब्जेक्ट से आपको एक बार एमए करना होगा। उसके बाद आप किसी भी मानविकी के सब्जेक्ट से एमए कर सकते हैं, उस सब्जेक्ट से UGC NET qualify कर लीजिए और बिल्कुल आप assistant professor के लिए एलिजिबल हैं और बिल्कुल आप PGT लैक्चरर के लिए भी एलिजिबल हैं। लेकिन एक सब्जेक्ट आपका हिंदी है, हिंदी फंसाऊ सब्जेक्ट होता है। कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जो बार बार कॉम्बिनेशन मांगेंगे। अगर आप हिंदी से PG हैं, एमए किए हुए हैं, ठीक है, तो UGC NET है तो कोई बात नहीं, UGC NET Hindi से निकाल लीजिए। अगर आपका हिंदी नहीं है BA में, कोई दिक्कत नहीं है यार, BA में आपका हिंदी नहीं है तो BA में किसी जो सब्जेक्ट आपका है BA में, उस एक सब्जेक्ट से आप एमए कर लीजिए। उसके बाद हिंदी से भी एमए कर सकते हैं और हिंदी से हिंदी से UGC NET निकालकर आप assistant professor भी बन सकते हैं। लेकिन PGT लैक्चरर बनने के लिए आपका कम्बिनेशन मांगेगा, BA का कम्बिनेशन मांगेगा। तो सिर्फ हिंदी के लिए ही बाध्यताएं हैं, उसके अलावा मानविकी के किसी भी सब्जेक्ट से बाध्यताएँ नहीं हैं। आप बिल्कुल असिस्टेंट assistant professor भी बन सकते हैं और PGT लैक्चरर भी बन सकते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत कंडीशन अप्लाई है। कुल मिलाकर बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है आपको, ठीक है। तो इस तरह का प्रश्न बार बार लोगों के द्वारा आ, आ रहा है, बार बार। एक लड़का यह मुझसे कोई क्वेश्चन किया हुआ था, वो बीपीएससी लैक्चरर वाला था, ठीक है। उसने बीपी बीएससी किया है, बीएससी किया है, उसके बाद एमए उसने किया है इतिहास से, हिस्ट्री से कर लिया है। तो वह पूछ रहा था क्या हम बीपीएससी PGT लैक्चरर के लिए हम एलिजिबल हैं? तो बिल्कुल भाई एलिजिबल हो, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा। हाँ, कुछ ऐसे सब्जेक्ट होते हैं जिसमें कम्बिनेशन मांग मांग देता है, BA का BA का कम्बिनेशन मांग देता है, तो वहाँ दिक्कतें हो सकती है, बाकी किसी चीज़ के लिए दिक्कत नहीं है, ठीक है। थोड़ी बहुत धूप है इसीलिए सही से फोटो नहीं आ रहा है, वीडियोज़ नहीं बना पा रहे हैं, ठीक है, तो यही सब दिक्कत है, ठीक है। और UGC NET भी आप कर सकते हैं। जब UGC NET कर ले रहे हैं तो असिस्टेंट assistant professor के लिए अप्लाई क्यों नहीं कर, कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। ठीक है मित्रों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद आप लोग को। और भी किसी प्रकार की कोई क्वेरी हो किसी के मन में तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, मैं उस पर वीडियो बनाने का प्रयास करूँगा। धन्यवाद आप लोग को।